omshanti. सत्रह जनवरी की श्रोता में आपका स्वागत है। निश्चय और बिल्कुल केयर फ्री रहना कि हमें बिल्कुल ही किसी चीज़ का कोई असर ना पड़े, निश्चिंत केयर फ्री ये रहने से हमें सफलता मिलती है और हम ब्राह्मण लाइफ में आगे बढ़ते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि निश्चय के फाउंडेशन द्वारा संपूर्णता तक पहुँचने वाले निश्चय बुद्धि निश्चिंत भवा। निश्चय इस ब्राह्मण जीवन की संपन्नता का फाउंडेशन है। अगर हम निश्चय कि हाँ ये सफलता हुई पड़ी है, मिली पड़ी है, आगे हम बढ़ के ही रहेंगे तो निश्चय इस ब्राह्मण जीवन की संपन्नता का फाउंडेशन है। तब हम संपन्न बनेंगे, कंप्लीट बनेंगे अंदर से। हमारे अंदर कोई कमी, कोई कमजोरियाँ, कोई हमारे अंदर पाप कर्म करने की इच्छाएँ या पाप कर्म से हम लीन होना, विलीन हो जाए उसके अंदर, ये सब कुछ नहीं होगा। और यह फाउंडेशन मजबूत है तो सहज और तीव्र गति से संपूर्णता तक पहुंचना निश्चित है। अगर हमारा ये फाउंडेशन फेथ अगर हमारे अंदर, तो फिर हम आराम से निश्चिंत होकर के अपने आप को कंप्लीट बना सकते हैं। जो यथार्थ निश्चय बुद्धि हैं वह सदा निश्चिंत रहते हैं, लेकिन अगर हमारे अंदर निश्चय नहीं है और अगर हम निश्चय बुद्धि नहीं है तो निश्चिंतता नहीं, हमारे अंदर चिंताएं आती रहती हैं। यथार्थ निश्चय है अपने आत्मस्वरूप को जानना। सो द ट्रू निश्चय, द सच्चा निश्चय क्या है? क्योंकि कहीं ना कहीं तो बुद्धि को तो स्थिर होना ही पड़ेगा। चीज़ों में, वस्तु में स्थिर होकर के देख लिया, कहीं होता नहीं है, लेकिन अपने सच्चे स्वरूप में स्थिर हो जाए, मैं आत्मा हूँ, मैं हूँ ही आत्मा, यही मेरा सत्य है, यही मेरा अस्तित्व है और कुछ नहीं है। जो कुछ दिखता है इन पांच सेंसेस से या फील होता है वो सब कुछ क्षणभंगुर है। तो अगर हम अपने आप को आत्मा निश्चय करके स्थित हो जाए तो कोई भी हलचल हमें हिला नहीं सकती। तो परमात्मा कहते हैं कि यथार्थ निश्चय है अपने आत्मा स्वरूप को जानना, मानना और उसी प्रमाण चलना। और बाप जो है जैसा है, जिस रूप में पाठ बजा रहे हैं, परमात्मा पिता जो हैं जैसे हैं और जिस रूप में पाठ बजा रहे हैं ना, ब्रह्मा बाबा के तन में आकर उन्होंने पाठ बजाया, उसे यथार्थ जानना। ऐसे निश्चय बुद्धि विजयी होते हैं कि हमें सब समझ आता है कि परमात्मा आए हैं, क्यों आए हैं और किस रूप में आए हैं और क्या करने आए हैं। जब इन चीज़ों को हम देखते हैं और उनके कर्तव्य को देखते हैं तो हमें और निश्चय बढ़ता है। और दुनिया की सिचुएशन जो परमात्मा ने सिखाई हुई है, समझाई हुई हैं अंतकाल के समय के लिए, वो भी जब हम पढ़ते हैं, देखते हैं दुनिया में क्या हो रहा है न्यूज़ में, तो उससे भी हमें क्लैरिटी और आ जाती है और निश्चय और बढ़ जाता है। तो ये सब कुछ सिखाया था brahmakumaris में, आप भी आकर के इसको सीखें। omshanti इसके साथ।